नमस्कार। समबाहु त्रिभुजा प्लाट का क्षेत्रफल निकालना और इसे दो भाइयों में कैसे बांटते हैं इसको जानेंगे। और ये देखिए यहाँ से इस लंब का लंबाई निकालना जानेंगे, ये कितना बिस्सा प्लाट है, कितना डिसमिल है, इसे भी जानेंगे। और डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दिया गया है, वहाँ भी जाके देख सकते हैं वीडियो। चलिए सबसे पहले ये लंब का लंबाई निकालते हैं। ये देख लीजिए तीनों भुजा बराबर है, ये समबाहु त्रिभुज है। ये तीनों भुजा बराबर होता है समबाहु त्रिभुज में। ये लंब का लंबाई यहाँ से ऐसे लंब का रेखा बना लीजिए। लंब जो है नब्बे अंश का कोण बनाता है, इसको जानते हैं। हमेशा जो है लंब नब्बे अंश का कोण बनाता है और इस लंब का लंबाई लंब बराबर अंडर रूट तीन बटे दो गुणे भुजा, इस प्रकार से आसानी से निकाल सकते हैं। अब इस सूत्र में मान रख दीजिए, अंडर रूट तीन का मान वर्गमूल निकाल लीजिए, एक दशमलव सात तीन दो बटे दो गुणे भुजा कितना है, एक भुजा यानी कि सौ फीट। अब पचास दूनी सौ और एक दशमलव सात तीन दो को गुणा कर दीजिए पचास से, तो बराबर छियासी दशमलव छः फीट होगा। ये लंब का लंबाई छियासी दशमलव छः फीट, इस लंब का लंबाई, ठीक। और इसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, क्षेत्रफल बराबर under root three by four into भुजा का वर्ग। ये समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल इस तरह से निकाल सकते हैं, बराबर एक दशमलव सात तीन दो गुणे सौ गुणे सौ भुजा वर्ग यानी सौ गुणे सौ बटे चार, तब ये पच्चीस चौको सौ, तो सौ गुणे पच्चीस यानी कि पच्चीस सौ होगा। एक दशमलव सात तीन दो गुणा पच्चीस सौ बराबर बराबर होगा चार हजार चार हजार तीन सौ तीस वर्ग फीट, वर्ग फीट। अब कितना बिस्सा है इसे जानने के लिए तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फीट से भाग कर दीजिए तो बराबर होगा ये तीन दशमलव एक आठ बिस्सा, इतना बिस्सा का प्लाट है। और कितना डिसमिल, इसे जानने के लिए चार हजार तीन सौ तीस बटे चार सौ पैंतीस दशमलव छः से भाग कर दीजिए, बराबर ये नौ दशमलव नौ चार डिसमिल, लगभग दस डिसमिल का प्लॉट है, थोड़ा सा कम है। अब इसको दो भाई में कैसे बांटेंगे देख लीजिए, इस तरह से सीधा यहाँ से इसके समांतर रेखा बना लीजिए। ये ध्यान रहे कि बराबर होना चाहिए, ये बराबर। और यदि प्लाट है तो आसानी से निकाल सकते हैं बीच का लंब नाप करके। और इस तरह से बांटेंगे तो इधर इधर दो दो भाग करेंगे तो ये बराबर है लंब नाप करके इधर। लेकिन यदि ऐसे बांटेंगे तो देख लीजिए कैसे बांटते हैं। चार हज़ार तीन सौ तीस को दो से भाग कर दीजिए, बराबर दो हज़ार एक सौ पैंसठ वर्ग फीट एक भाई के लिए होगा, और दूसरे के लिए भी दो हज़ार एक सौ पैंसठ वर्ग फीट। इस तरह से ये दोनों भाई के लिए बराबर होगा। तब अब हमें यहाँ से यहाँ तक, इस बिंदु से इस बिंदु तक लंब का लंबाई कितना होगा, इसको जानने के लिए ए बिंदु और इसको बी बिंदु मान लीजिए। ए बी बिंदु है, ए बिंदु है, तो इसका सूत्र लिख लीजिए। ए बी वर्ग बराबर एक भाग का क्षेत्रफल, एक भाग का क्षेत्रफल गुणे लंब का वर्ग, लंब का वर्ग बटे संपूर्ण क्षेत्रफल, संपूर्ण क्षेत्रफल, यानी कि पूरा समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो एक भाग का क्षेत्रफल कितना है, कितना निकाले हैं ये दो हजार एक सौ पैंसठ गुणे लंब कितना निकला है छियासी दशमलव छः, और संपूर्ण समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल चार हजार तीन सौ तीस वर्ग फीट। इसका वर्ग है तो इसका वर्ग छियासी दशमलव छः गुणे छियासी दशमलव छः करेंगे और दो हज़ार एक सौ पैंसठ से फिर गुणा करेंगे तो ए बी वर्ग बराबर One six two three six five four seven point four बटे में लिख दीजिए चार हज़ार तीन सौ तीस। अब इसका भाग करने पर लंब का लंबाई निकल आता है, देख लीजिए ए बी यहाँ लिख लीजिए ए बी। अब ये वर्ग है ना, तो इधर अंडर रूट हो जाता है। इसको भाग करने पर आंसर जो आएगा तीन हज़ार सात सौ उनचास दशमलव सात आठ, तो बराबर होगा ए बी का मान इकसठ दशमलव दो तीन फीट होगा। यहाँ लिख लीजिए इसका लंबाई इकसठ दशमलव दो तीन फीट और छियासी दशमलव छः में इकसठ दशमलव दो तीन घटाने पर यहाँ इस बिंदु से इस बिंदु तक दूसरे भाई के लिए ये लंब का लंबाई कितना होगा, पच्चीस दशमलव दो फीट के लगभग इतना होगा। दशमलव के बाद और भी है। इस तरह से आसानी से और इजी तरीका से बांट सकते हैं, क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए। धन्यवाद।